नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Gargi classes पर। अगर आपको आज की Current Affairs के क्लास के टॉपिक्स से संबंधित नोट्स की आवश्यकता हो तो इसके पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हमारी हर क्लास के एंड में हमारी पिछली क्लास के टॉपिक्स पर आधारित एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप सभी इस वीडियो को ध्यान से देखिए और पूछे गए प्रश्न का जवाब दीजिए। तो शुरू करते हैं हम आज के हमारे टॉपिक्स। तो इस आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक है खरीफ की फसलों के लिए एक राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। हाल ही में अप्रैल 2020 को केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से खरीफ फसलों पर राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है। इस सम्मेलन का जो उद्देश्य है वो था राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के मद्देनज़र खरीफ की खेती के लिए तैयारियों के बारे में राज्य से परामर्श, राज्यों के परामर्श से विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करना और उसके प्रति उचित कदम उठाना। हाल में वर्ष 2020-21 के लिए खाद्यान्न का जो लक्ष्य है वो दो सौ अट्ठानवे मिलियन टन रखा गया है। साथ ही वर्ष 2019-20 के लिए यह जो लक्ष्य था वह दो सौ इक्यानवे मिलियन टन का था। इस सम्मेलन में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री द्वारा दो योजनाओं, जिनमें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना और मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, इन दोनों पर मुख्य रूप से जोर दिया गया था। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत किसान किसान लाभार्थियों को प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये की जो सहायता राशि दी जाती है, जो सामान्यतः तीन समान किस्तों के जो दो दो हज़ार रुपये की किस्तें हैं उसके माध्यम से उन्हें सहायता राशि दी जाती है। इस सम्मेलन में बताया गया है कि all India agri transport call centre को यह सुनिश्चित करने के लिए प्रारंभ किया गया कि लॉकडाउन के कारण किस कृषि किसी भी प्रकार से प्रभावित नहीं हो। इस सम्मेलन में कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र लॉकडाउन की स्थिति से निपटने के लिए अन्य पहलों पर भी चर्चा की गई, जिनमें से प्रमुख रूप से निम्नलिखित हैं। सबसे पहली, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत पर ड्रॉप मोर मोर क्रॉप की गहनता पर जोर दिया गया। पर ड्रॉप मोर क्रॉप से तात्पर्य है कि कम से कम पानी के अंदर अधिक से अधिक फसल का उत्पादन करना। इसके साथ ही जो दूसरी जो दूसरा पॉइंट जिस पर चर्चा जिसे चर्चा में शामिल किया गया वो था पीएम आशा योजना, जिसके तहत एमएसपी मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस अर्थात न्यूनतम समर्थन मूल्य उत्पादन लागत से कम से कम दोगुने स्तर तक तय किया जाना चाहिए। अर्थात अगर किसी किसान का जो जो भी उत्पादन में जो लागत आ रही है तो उस उत्पादन की लागत से कम से कम दोगुना मूल्य उसे एमएसपी के माध्यम से भुगतान किया जाए, जिससे कि किसानों को आर्थिक रूप से किसी प्रकार का नुकसान ना हो। साथ ही कोविड नाइन्टीन के कारण मंडियों में भीड़ कम करने के लिए किसानों को अपनी उपज बेचने में मदद करने के लिए ई नैम पहल के जरिए नए परिचालन दिशा निर्देश तैयार किए गए हैं। अभी हाल ही में हमने कुछ ही दिन पहले हमारी पिछली क्लास के अंदर ई नैम के बारे में विस्तार से अध्ययन किया था, तो आप पिछली क्लास के वीडियो देख करके ई नैम के बारे में जान सकते हैं। हमारा अगला टॉपिक है, हाल ही में 18 अप्रैल 2020 को विश्व धरोहर दिवस यानी वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया गया। ये पूरे विश्व भर में मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और प्राकृतिक विरासतों की विविधता का संरक्षण करना और वैश्विक समुदाय के बीच विरासत के बारे में जागरूकता फैलाना। वर्ल्ड हेरिटेज डे 2020 की इस वर्ष की जो थीम है वो थी shared culture, shared heritage and shared responsibility, मतलब साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी। विश्व विरासत दिवस का प्रस्ताव उन्नीस सौ बयासी में अंतर्राष्ट्रीय स्मारकों और स्थलों के परिषद इकोमोस के द्वारा दिया गया था, जिसका, जिसको अंग्रेजी में International Council of Monuments and Sites भी कहा जाता है। सांस्कृतिक विरासत स्मारकों के महत्व और उनके संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की आम सभा के द्वारा इसे अनुमोदित किया गया। इकोमोस वेनिस चार्टर में स्थापित सिद्धांतों के आधार पर इसे, इसे स्थापित किया गया था, जिसे स्मारकों और स्थलों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ चौंसठ का अंतर्राष्ट्रीय चार्टर भी कहा जाता है। वर्तमान में विश्व में कुल एक हज़ार बावन विश्व धरोहर स्थल हैं, जिनमें से 814 सांस्कृतिक और 203 प्राकृतिक और 35 मिश्रित स्थल हैं, जिन्हें विश्व धरोहर यानी वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया गया है। इसमें भारत में कुल 36 स्थान ऐसे हैं जिन्हें विश्व धरोहर में सम्मिलित किया गया है, जिनमें से एक मिश्रित, सात प्राकृतिक और आठ सांस्कृतिक स्थल हैं, जिन्हें यूनेस, यूनेस, यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत स्थल के रूप में लिस्टेड किया है, रजिस्टर्ड किया गया है, जो विशेष रूप से सांस्कृतिक या भौतिक महत्व रखते हैं। और ये जो भारत के जो छत्तीस स्थान हैं, इनमें से कुछ प्रमुख स्थान जैसे कि ताजमहल, आगरा फोर्ट, इसके अलावा अजंता एलोरा की गुफाएँ, कांजीरंगा अभ्यारण्य, केवलादेव नेशनल पार्क, महाबलीपुरम मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर, खजुराहो मंदिर, इसके अलावा एलिफेंटा की गुफाएँ, सांची का बुद्ध स्मारक, लाल किला, जयपुर का जंतर मंतर, इसके अतिरिक्त ग्रेट हिमालयन जो नेशनल पार्क है और Rajasthan का किला, नालंदा विश्वविद्यालय, कंचनजंगा पुष्प उद्यान, हिमालय रेल और इस इसके अलावा महाबोधि मंदिर और रानी की बावड़ी जैसे जो गुजरात में स्थित है। इसी तरह के अन्य कई स्थल हैं जिन्हें वर्ल्ड हेरिटेज के रूप में लिस्टेड किया गया है यूनेस्को के द्वारा। अब इसके अलावा हम यूनेस्को के बारे में भी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो यूनेस्को, जिसका पूरा नाम United Nations Educational Scientific and Cultural Organization है, जो कि संयुक्त राष्ट्र का ही एक अंग है। हिंदी में इसे संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन भी कहा जाता है। इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, इसके अतिरिक्त संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना है। इसकी स्थापना 4 नवंबर 1946 में की गई थी और यह संयुक्त राज्य का ही एक, संयुक्त राष्ट्र का ही एक अंग है। इसका जो मुख्यालय है वो फ्रांस शहर में स्थित है और फ्रांस में स्थित है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो वर्तमान में आंद्रे एजोल हैं। अब हमारा अगला टॉपिक, हाल ही में भारत कोविड नाइन्टीन पर आधारित ब्रिक्स की जो मीटिंग है उसमें हिस्सा लेगा। इस बैठक में सदस्य देश कोविड नाइन्टीन के प्रसार के कारण आर्थिक गिरावट पर चर्चा करेंगे। ब्रिक्स समूह के फॉरेन मिनिस्टर्स की बैठक एक वीडियो लिंक के माध्यम से की जाएगी। इस तरह की बैठक का आयोजन करना आवश्यक है क्योंकि वर्ल्ड इकोनॉमिक ग्रोथ में काफ़ी गिरावट आई है और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वर्ष 2020-21 के दौरान विश्व की जो अर्थव्यवस्था है उसकी वृद्धि दर को बहुत कम यानी कि माइनस तीन प्रतिशत तक रहने का अनुमान लगाया है और इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस तरह की मीटिंग करना आवश्यक समझा गया। अब इस मीटिंग के अंदर भारत की भूमिका क्या होगी उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो इसमें रूस, चीन और दक्षिण अफ्रीका की जो स्ट्रेटजी और प्रोटोकॉल है वो यूएसए से काफ़ी अलग हैं। इस वजह से भारत इन देशों के बीच में एक ब्रिज, एक पुल के रूप में कार्य कर सकता है।
दूसरी बात, भारत कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए अन्य देशों के साथ जुड़ने के लिए कई बहुपक्षीय बैठकों में सक्रिय रूप से भाग ले रहा है, जिनमें से साउथ एशियन देशों की बैठक है, इंडो पैसिफिक बैठक है, जी ट्वेंटी है आदि कई संगठनों और बहुपक्षीय जो बैठक है जिनमें भारत भाग ले रहा है और अपनी जो कोविड नाइन्टीन के प्रति के विरुद्ध जो लड़ाई है उसमें विश्व का बराबर सहयोग दे रहा है। इसके अलावा भारत ने 55 से अधिक देशों को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन नाम की जो दवा है उसे भेजा है। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है और इसने हाल ही में अमेरिका के आग्रह पर भारत ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन नामक दवा उसे निर्यात की है। भारत ने यूएई, अमेरिका, रूस, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, जॉर्डन आदि देशों के अंदर भी अपनी ये दवा भेजी है। इसके साथ भारत युगांडा, डोमिनिकन गणराज्य आदि देशों के लिए दवाओं के लिए अनुदान भी भेज रहा है। अब हम बात कर लेते हैं ब्रिक्स के बारे में। तो ब्रिक्स, जिसकी स्थापना वर्ष 2009 के अंदर चार देशों ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन के द्वारा की गई थी। 2009 में इसकी स्थापना की गई। अगले ही वर्ष 2010 के अंदर साउथ अफ्रीका भी इस संगठन के अंदर शामिल हो गया। स्थापना के समय इसका नाम बी आर आई सी था, ब्रिक, जिसे ब्रिक कहा जाता है। लेकिन साउथ अफ्रीका के जुड़ने के साथ ही इसका नाम ब्रिक्स रख दिया गया, जिसमें साउथ अफ्रीका का एस भी जोड़ दिया गया है। यह एक आर्थिक, राजनीतिक और क्षेत्रीय सहयोग संगठन है, जिसके अंदर वर्तमान में कुल पाँच सदस्य हैं, जिनमें ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफ्रीका हैं। इन देशों के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं, जिनमें ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं जेयर बोल्सोनारो, इसके अलावा रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, भारत के पीएम नरेंद्र मोदी, चाइना के जो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और साउथ अफ्रीका के पीएम सिरिल रामफोसा, ये सभी इसके राष्ट्राध्यक्ष हैं। इसके अलावा इन देशों के वित्त मंत्री और इन देशों के जो केंद्रीय बैंकों के गवर्नर भी इन ब्रिक्स की बैठकों में अक्सर भाग लेते रहते हैं। यहाँ इन, इनके अंदर, इन जो ब्रिक्स देश हैं इनके अंदर सबसे पहला ब्राज़ील, दूसरा रशिया, तीसरा India, फोर्थ है चाइना और फिफ्थ है साउथ अफ्रीका। इस तरह से ये पांच देशों के जो नाम के प्रथमाक्षर हैं उन्हें साथ में लेकर के ब्रिक्स शब्द का गठन किया गया है।
हाल ही में आरबीआई ने इकोनॉमी को मजबूती देने के लिए कुछ नियामक उपायों की घोषणा की है। नियामक उपायों की घोषणा की गई है। लॉकडाउन के कारण इकोनॉमी पर बढ़े हुए फाइनेंशियल प्रेशर को कम करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने कई नियामक उपायों की घोषणा की और ये घोषणा आरबीआई के वर्तमान गवर्नर शशिकांत दास के द्वारा 17 अप्रैल 2020 को की गई है। इन उपायों से जो बाजार में है कैश लिक्विडिटी यानी नगद तरलता के अंदर वृद्धि होगी, इससे इकोनॉमी पर फाइनेंशियल प्रेशर कम होगा और बैंकों में लोन फैसिलिटी बढ़ेगी। इसके साथ बाजारों का औपचारिक संचालन किया जा सकेगा। आरबीआई के नियामक उपायों में से कुछ मुख्य बिंदु निम्न प्रकार से हैं। सबसे पहला पॉइंट, आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को चार प्रतिशत से घटाकर तीन पॉइंट पिचहत्तर प्रतिशत किया है, यानी कि इसमें zero point two five percent की कमी की गई है, लेकिन रेपो रेट के अंदर किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया है। इसके बाद में हम बात करते हैं अगला जो पॉइंट आरबीआई के द्वारा जो अगली घोषणा, जिसके अंतर्गत लघु एवं मध्यम उद्योगों के लिए पचास हज़ार करोड़ रुपए तक के पैकेज की घोषणा की गई है। साथ ही एनपीएज के समाधान के लिए योजना योजना अवधि को 90 दिनों तक बढ़ा दिया गया है। एनपीए जिसका पूरा नाम नॉन परफॉर्मिंग असेट्स होता है, अर्थात बैंकों के जो बकाया ऋण होते हैं, ऐसे जो ऋण जिन जो बैंकों ने ऋण दिए हैं जो कि जिनकी रिकवरी नहीं हो पा रही है, उन्हें एनपीए कहा जाता है। इनकी इनके समाधान के लिए, इनकी वसूली के लिए जो योजनाएँ हैं उसकी अवधि को 90 दिनों तक बढ़ा दिया गया है। एनबीएफसी के द्वारा रियल एस्टेट कंपनीज को दिए गए लोन्स पर अनुसूचित अनुसूचित बैंकों के द्वारा दिए गए लाभ के समान ही लाभ दिया जाएगा। एनबीएफसीज जो कि नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन है, जिन्हें गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान भी कहा जाता है, इनके द्वारा जो रियल एस्टेट कंपनीज को जो लोन दिया गया है उस लोन पर उतना ही लाभ दिया जाएगा जितना कि किसी अनुसूचित बैंक के द्वारा दिया जाता है। इसी के अलावा NABARD, national housing bank, SIDBI जैसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए पुनः वित्त पोषण के लिए पचास हज़ार करोड़ रुपए की सहायता राशि देने की घोषणा भी आरबीआई के द्वारा की गई है। अब हम एक बार जो वर्तमान की जो रेट्स हैं, करंट रेट्स हैं, उन पर एक नज़र डाल लेते हैं, जिनमें सबसे पहली बात करें हम रेपो रेट की, तो रेपो रेट जो कि पुरानी रेपो रेट चार दशमलव चार शून्य प्रतिशत थी, जो वर्तमान में भी चार दशमलव चार शून्य प्रतिशत ही है, यानी इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। इसके बाद में हम बात करते हैं रिवर्स रेपो रेट की। रिवर्स रेपो रेट जिसकी जो वर्तमान में तीन दशमलव सात पाँच प्रतिशत है। इससे पहले पुरानी जो दर थी वह चार प्रतिशत की दर थी, यानी कि इसमें zero point two five percent की कमी की गई है। इसके अलावा बैंक रेट जो कि four point six five six five percent थी, जो वर्त, जो यथावत रखी गई है, वर्तमान में भी उतनी है। एम एस एफ जिसकी जो रेट थी four point six five percent, जो वर्तमान में भी four point six five percent ही रखी गई है। इसके अलावा सी आर आर जो कि तीन परसेंट थी और वो अभी भी तीन परसेंट है, और एस एल आर जो कि अट्ठारह पॉइंट दो पाँच प्रतिशत थी, वह अभी भी अट्ठारह पॉइंट दो पाँच प्रतिशत ही रखी गई है। अब हम बात कर लेते हैं repo rate, reverse repo rate, bank rate, M S F, C R R, S L R जैसे मॉनेटरी टूल्स के बारे में। तो रेपो रेट, सबसे पहले हम बात करेंगे रेपो रेट के बारे में। तो जब आरबीआई के द्वारा जो कॉमर्शियल बैंक हैं उन्हें जिस दर पर, जिस ब्याज की दर पर जो अल्पकालिक लोन दिया जाता है उसे रेपो रेट कहा जाता है। अब रेपो रेट जब कम की जाती है तो इससे जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं उनको कम ब्याज पर जो फंड उपलब्ध होता है उस फंड से वो लोगों को कम ब्याज पर लोन बांट पाते हैं, जिससे बाज़ार के अंदर तरलता का अनुपात, तरलता जो है वो बढ़ जाती है। इसके बाद में हम बात करते हैं रिवर्स रेपो रेट के बारे में। तो यह वह दर है जिस दर पर जो कॉमर्शियल बैंक हैं उनके जो दिन भर के कामकाज के बाद में जो एक्स्ट्रा उनके पास में रकम बचती है जिसे वह आरबीआई के पास में रखते हैं, तो उस पर मिलने वाला जो ब्याज होता है वह रिवर्स रेपो रेट कहलाता है। इसके अलावा हम बात करते हैं सी आर आर की, कैश रिजर्व रेशियो, जो कि भारत के जो बैंकिंग नियम हैं उनके अनुसार हर बैंक को अपने कुल कैश रिजर्व का एक निश्चित हिस्सा रिजर्व बैंक के पास में रखना होता है, जिसे कैश रिजर्व रेशियो या नगद आरक्षित अनुपात भी कहा जाता है, जिसे शॉर्ट में सी आर आर कहा जाता है। इसके बाद में हम बात करेंगे एस एल आर के बारे में। एस एल आर जो कि रिजर्व बैंक की जो जो नकदी, नकद की स्थिति है इसे नियंत्रित करने का एक उपाय है, जिसके अंतर्गत जो बैंकों के अंदर जो उपलब्ध जमा राशि होती है उसका वह हिस्सा जो कि अपनी जमा पर लोन जारी करने को पहले अपने पास में रख लेना ज़रूरी होता है, जैसे कि एस एल आर नकदी, स्वर्ण भंडार, इसके अलावा सरकारी प्रतिभूतियों जैसे किस अन्य किसी रूप में भी यह हो सकता है।
इसके बाद में हम बात करेंगे साउथ कोरिया संसदीय चुनाव में सत्तारूढ़ डेमोक्रेटिक पार्टी की जीत हुई है। हाल ही में साउथ कोरिया के अंदर जो चुनाव संपन्न हुए, नेशनल असेंबली के चुनाव संपन्न हुए, जो कि 300 सीटों वाली नेशनल असेंबली है, राष्ट्रीय संसद है, जिसके अंदर जो चुनाव हुए वहाँ वर्तमान में सत्तारूढ़ जो पार्टी है डेमोक्रेटिक पार्टी, मून जे इन जिसके राष्ट्रपति हैं, उन उस पार्टी ने डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक पार्टी ने एक सौ तिरसठ सीटों पर जीत दर्ज की है। साथ ही इस डेमोक्रेटिक पार्टी की जो सहयोगी पार्टी है प्लेटफॉर्म पार्टी, उसने भी सत्रह सीटें जीती हैं। इस चुनाव में लगभग 35 पार्टियों ने अपने उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन मुकाबला लेफ्ट की ओर झुकाव वाली डेमोक्रेटिक पार्टी और conservative conservative opposition United Future Party के बीच ही रहा है। साउथ कोरिया विश्व का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने कोरोना महामारी के बीच में राष्ट्रीय चुनाव संपन्न करवाए। इस चुनाव में एक पॉइंट अट्ठारह करोड़ लोगों ने वोट किया और छियासठ पॉइंट दो प्रतिशत वोटिंग के साथ ही इस वर्तमान जो वोटिंग है उसने उन्नीस सौ बानवे तक के बाद का जो सारे आंकड़े हैं उन्हें ध्वस्त किया है और वह सर्वाधिक वोटिंग का आंकड़ा बन गया है। हाल ही में 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया गया, जिसका उद्देश्य हीमोफीलिया और रक्तस्राव विकारों के बारे में लोगों को जागरूक करना, उसके बारे में जागरूकता फैलाना। इसकी शुरुआत अट्ठारह सौ नवासी से की गई थी, जो कि और इस बार जो 2020 के अंदर जो ये वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया गया है, ये इसका इकतीसवां संस्करण है। इस बार की जो दो दो हज़ार बीस की जो वर्ल्ड हीमोफीलिया डे की जो थीम है वो है गेट प्लस इन्वॉल्व। यह दिवस फ्रैंक सेनाबेल के जन्मदिवस पर मनाया जाता है। फ्रैंक सेनाबेल जिन्होंने उन्नीस में वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया की स्थापना की थी। वर्ल्ड हीमोफीलिया फेडरेशन एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हीमोफीलिया से पीड़ित पेशेंट्स का जीवन बेहतर बनाने के लिए कार्य करता है। हीमोफीलिया एक आनुवंशिक रोग है जिसे ब्रिटिश रॉयल डिजीज़ भी कहा जाता है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति के रक्त का थक्का नहीं बनता है, यानी कि यदि इस रोग से पीड़ित व्यक्ति को कोई चोट लग जाए तो उसका थक्का आसानी से नहीं बन पाता है और काफ़ी मात्रा में रक्तस्राव हो जाता है। कुछ स्थितियों में, गंभीर चोट की स्थिति में या बड़ी चोट की स्थिति में जो रोगी है उसकी रक्तस्राव से मृत्यु भी हो सकती है। तो इसी के साथ आज के हमारे Current Affairs के जो टॉपिक्स हैं वो कंप्लीट हुए हैं। अब बारी है हमारे आज के क्वेश्चन की। तो हमारा आज का जो क्वेश्चन है, ministry of human resources development मतलब मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन से उत्पन्न चुनौतियों, चुनौतीपूर्ण स्थिति से शिक्षार्थियों की शिक्षा प्रभावित ना हो, इसके लिए जिनके पास इंटरनेट की पहुंच नहीं है उन्हें किसके माध्यम से पाठ्यक्रम से संबंधित व्याख्यान प्रसारित करेगा? आपको अपने जवाब कमेंट बॉक्स में देने हैं। साथ ही आप इस वीडियो को अगर लाइक कीजिए और साथ ही इसको सब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.